हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि ब्रेड किस तरीके से बनता है। और आप लोग जानते होंगे कि ब्रेड स्पॉन्जी रहता है, तो उसके स्पॉन्जी रहने का कारण भी मैं आज आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले ब्रेड के लिए हम लोग बनाते हैं डॉ। डॉ मतलब मिक्सचर होता है। वो किस चीज़ का मिक्सचर होता है? बेकर्स ईस्ट, और वो ईस्ट रहता है Saccharomyces cerevisiae, plus water plus salt plus other necessary materials. इन सभी को आटे के साथ मिक्स करके एक डॉ बनाया जाता है। और फिर उसके बाद फर्मेंटेशन होता है उसमें, जिसके कारण जो शुगर रहता है वो कार्बन डाइऑक्साइड और इथेनॉल में कन्वर्ट हो जाता है। और ड्यूरिंग जब उसको ब्रेड को हम लोग गर्म करते रहते हैं, मतलब जब फॉर्म होते रहता है, वो डॉ से ब्रेड में कन्वर्ट होते रहता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड जो रहता है वो रिलीज़ होता है, और जिसके कारण जो डॉ रहता है वो थोड़ा सा ऊंचा उठ जाता है। मतलब आप लोग का ये ब्रेड हो गया, तो इसमें जो डॉ है वो कार्बन डाइऑक्साइड के कारण ऊंचा उठ जाता है, जिसके कारण उसके अंदर के मॉलिक्यूल्स दूर दूर हो जाते हैं और वो स्पॉन्जी बन जाता है। तो सी ओ टू के कारण वो स्पॉन्जी बनता है और उसमें छोटे छोटे इसी के कारण पोर्स भी आ जाते हैं जब डॉ में होल हो जाता है। तो तो ब्रेड का फॉर्मेशन इसी तरीके से होता है। एक बार फिर रिवीजन करते हैं। सबसे पहले हम लोग डॉ बनाते हैं सैक्रोमाइसिस सर्विसे, वाटर, सॉल्ट और अदर नेसेसरी मटेरियल को फ्लोर के साथ मिक्स करके। फिर उसमें फर्मेंटेशन होता है कार्बोहाइड्रेट का ईस्ट के द्वारा। ईस्ट कौन सा? सैक्रोमाइसिस सर्विसे, जिसके कारण जो शुगर रहता है वो कन्वर्ट हो जाता है कार्बन डाइऑक्साइड और इथेनॉल में। और फिर सी ओ टू के कारण डॉ जो होता है वो ऊपर उठ जाता है, जिसके कारण ब्रेड बन जाता है स्पॉन्जी और आपका ब्रेड रेडी हो जाता है।